जननाये करपूरी ठाकुर स्मारक भवन में गरी पिछणों की मसीहा बियाहर के पुरु मुख्य मंत्री जननाये करपूरी ठाकुर जी की अंठानवी जैन्थी मनाए गए कारिक्रम की अधक्षता जननाय करपूरी ठाकूर विचार बुद्धी जिभी बाका की राज़त जिला अर्जुन ठाकूर ने किया वहीं उनके सभी अननायों ने मिलकर दीप परजोलित कर माले अरपन की तथा उन्हें शद्धा सुमन अरपित किया एवं उपस्ति सभी लोगों को संबोधित करते वे जननाय करपूरी ठाकूर जी के विचारधारा पर प्रकास डारे एवं उनके आदर्शों को चलनी को कहा आगे सबोंने एक सोर में सरकार से तीन मागे रखी जिस में भारत सरकार करपुरी ठकुर जी को भारत रतनी की उपादी दे सम्हार नाले इस्तित पार्क का नाम करपूरी पार्क के नाम से जाना जाए और सम्हार नाले समक सवे मार्गों का नाम करपूरी मार्ग रखा जाए रावत, युबा राजद जिरादक्ष विसाल यादव, युबा राजद नीता, हीरा बाबू, पपू यादव, विश्नु देप ठाकूर, संजय यादव, सहीद कई गनमानी लोग उपस थे पुलीस कप्तान के दौरा अमरपूर थाना का किया गया नरेक्शन बाका पुलीस कप्तान के दौरा अमरपूर थाना का नरेक्शन किया गया, जिसमें अमरपूर थाने के चौकिदार सहीद सभी पुलीस कर्मी मौजुद थे साथ ही अपघरादी पर नजर बनाए रखनाए है साथ ही रोकोटों को अभियान भी चलाना है लागतार गाड़ी गस्ती को हर छेत्र में निकालना है बाकम मुख्य मार्ग पर विसंबर जग गाउं के समय पेस्तित वेरियर के पस अमरपूर की और आ रही एक टोटो वाहन अर्णियंतित होकर पलट गई जिसमें चालक समित वाहन पर सबार एक महिला जक्मी हो गई जखमी चालक फुली दुमर थाना चेतर के चंदेला गाउं निवासी रुपेश कुमार एवम अमरपूर थाना चेतर के सत घड़ा गाउं निवासी साजो दिवी का प्रात में गुपचार अमरपूर इस्तित रहफरल अस्पताल में किया गया मामली को लेकर जखमी टोटो वहन के चालक रुपेश कुमार ने बताये कि रोजाना की भांती सोंबार के दिन मैं इंगलीज मोर्ड से अपनी वहन पर सबारी बैठा कर अमरपूर आ रहा था इसी करह में शोभान पूर गाउन इवासे पवंदाश भी मेरे वहन पर सबार हो गया विसंबर चक गाउं के इस्तित वेरियर के समीब शराब के नसे में दोती यूबक पवंदाश जब रन मेरे वहन का हैंडल मोर दिया जिसका रन वहन अर्डियंतरी थोकर पलड गए पर पदस्थापित पुलिस कर्मियों ने नशे में धोती यूबक वबंदाश को गिरफतार कर लिया वहीं जखमी का उपचार कर रहे डॉक्टर ने जखमी की इस्तिती खत्रे से बहार बताई है मामली को लेकर थाना दक्ष ने बताई कि गिरफतार यूबक का अस्पताल में मेजिकल जाच कराये गया जिसमें एलकोहल की पुष्टी पाई गई गिरफतार यूबक की खिलाव उत्पाद अधिनियव के तहत प्रात्मी की दर्च करते वे कारवाई की जा रही है आज राश्टी बालिका दिवस के उपलक्ष में और बाका की समा से भी संस्था बाईनिंग सार्थी के सदश्यों की दोरा रेफरेल अस्पताल अमरपूर में आज जनम ली सभी बालिका को स्वेटर, गर्म कपड़े, डेटॉल, साबून संस्था की दोरा दी गई मौके पर बाका CMO अबर कुमार चौधरी, लेटस इंस्पायर बाका बिहार चैप्टर के कॉडिनेटर सनी कुमार श्रहा, मेंटोर प्रफात कुमार, बाईनिंग सार्थी के मेंटोर अनमोल सिंग, कोश्टा अधक्ष अंकित रोशन, राजकिसोर, शर्मा समित, अश्पताल के दरजलो कर्मचारी एवं डॉक्टर मौजुद रहे पंजवारा में 64 लोगों की वी कुरुणा जांच में सभी का रिपोट नेगेटी पाया गया कोरुणा के तीसरे लहर के संकर्मन की बढ़ते मामले के वीच पंजवारा इससे जारकन बिहार चेक पोस्ट पर कैम के माध्यम से रहागीरों का रोजानब कोरुणा जांच किया जा रहा है कोरुणा की तीसरे लहर के संकर्मन के फैलने के खत्रे के मद्दी नज़र सरकार दोरा जारी किये गई गाइडलाइन के अनुपालन के लिए सोंबार को पंजवारा पुलीस जारा मास्क जाच अभियान चलाए गया पंजवारा थाना अध्यक्ष अनिल कुमार शाव के निटीस पर थाना की एसाई आश्रतोष कुमार सिंग ने पंजवारा बाजार में घूम घूम कर मास्क नहीं पहनने वाले दुकान दारों रहागीरों वहान चालकों को कड़ी फटकार लगाते विए जुर्माना वसूल इस और पंजवारा में कुल 24 लगों से 1200 का जुर्माना वसूल ला गया वही जोरान पुलीस ने मुक्यमार पर वहान जाच अभियान भी चलाए और यातायाध के नियुमों का उलंगन कर वहान चलाने वाले वहान चालकों से 2000 का जुर्माना वसूला गया पुर्व मंत्री ने मृतक समा सेवी के परिजनों से मिलकर शोक व्यक्त किया पिता नकुल परशा सिंग के निधन पर शोक जताते वे उन्हें संता बना दी इस मौके पर ग्रामिनों को पुर्व मंत्री ने कहा कि अभी कोरुणा का खत्रा पूरी तरह से कम नहीं हुआ अता हमें नियमित रूप से मास्क पहनना चाहिए एबं कोवीट अनुरूप बैवार करना चाहिए इस मौके पर बाराहाट के प्रकर्ण विकास पदारीकारी राकेश कुमर बाराहाट थाना अद्दक्ष संकर देल प्रभाकर पंजवारा थाना अद्दक्ष अनिल कुमार शौब भाच्वा प्रकर्ण अद्दक्ष वास्सा रगवेंद्र जार रास मोहन ठाकुर मुखिया भोला पासवन ढुल्डूल सिंग विश्नुदेव मिश्टर अनिल कुमार शिंग उजवल सिन्हा ललित किशोर आसिस सिंग संकर चौदरी रमेश मंडल अमरकांत जैसवाल सहित अनिलोग मौजुद रहे अली मंदिर परिसर में सोलर लाइट की बैटरी हुई चोरी सती काली अस्तान 15 परिसर से रविवार देरात अग्या चोरू ने सोलर लाइट की एक बैटरी चोरी कर ली सोलर लाइट के खम्वे में लगे बॉक्स का ताला तोड़ कर चोरू ने एक बैटरी गायब कर दी ग्रामिनों ने बताए कि जब वा सुबह उठे तो उन्होंने सोलर लाइट पोल में लगे एक बॉक्स का ताला तूटा पाया जब उवम उसे बैटरी गायब थे वही ग्रामिनों ने रातरी काल में पुलिस गस्ती बढ़ाने की मांगी बिहार बिद्राले परिक्षा समीती की ओर से एक फरवरी से इंटर की वार्षिक परिक्षा सुरू हो रही है परिक्षा की तिथी नजदिक आने और कोरुणा संकर्मन के बढ़ते मामले को देखती वी सिक्ष बिबाग गाइडलाइन का पालन करते वे परिक्षा को संचालित करने के लिए कमर कसली है सतपरतिशत परिक्षार्थियों को टिका करन कराया जा रहा है परिक्षा केंद्र पर संकर्मन से बजाब को लेकर परिक्षा केंद्रों को सेनिटाइज किया जाएगा स्कूल कॉलीजों में बिना कोरुणा का टिका लिए प्रवेश पत्र परिक्षार्थियों को नहीं दिया जा रहा है इंटर परिक्षा में इस वर्ष जीले से 19,588 परिक्षार्थी होंगे 2021 के अपेक्षा इस वर 393 परिक्षार्थी कम है जीली में 19 परिक्षा केंदर बनाये गया है जात्रों के लिए 9 और छात्राओं के लिए 10 परिक्षा केंदर है छात्राओं का परिक्षा केंदर अनुमंडल अस्तर पर बनाये गया है इंटर की परिक्षा सभी केंदरों पर दो पालियों में होगी जिला राश्टी जंता दल भागलपूर आज देरंग 24 जनवरी 2022 दिन सुमवार को कोरोना गाइडलान का पालन करते वे जननायक करपूरी ठागूर जी की जैनती समारो राश्टी जनता दल जिला कार्याली मेस पेट्रोल पम में राश्टी जनता दल जिला अधग चंदरश्रीकर परशाद यादब जी की अधगशता में हुई आज के कारिक्रम जनाय करपूरी ठाकूर जैनती समारों में मुख्य अतिती नातनगर विधायक अली असरफ सिद्ध की पुर्व पिरपैती विधायक रामबिला स्पासवान एबं पुर्व विधायक सुल्तान गज फनिंदर चौधरी जी थे इस कारिकरम का संचालन जीला प्रदान महासेची विश्वजीत कुश्वाहा ने किया जनाय करपूरी जी ठाकूर के जैनती समारों के मौके पर राज़त जीला अग्दफ चंदरशिकर प्रशाद आदब जी ने जनाय करपूरी जी को याद करते इवी उनके जीवनी पर प्रपास डाला इस मौके पर जीला मीडिया प्रभारी मंजी ठाकूर के साथ सहथ राष्टी जनता दल के सीग्रों कारिकरता गन मौजूद थे